दोस्तों, आप अगर एक iPhone खरीदे हैं या फिर आप खरीदने वाले हैं तो आपको तो पता ही है कि apple ने iPhone के बॉक्स के अंदर से charger को हटा दिया है। तो आप अगर कोई सा भी न्यू iPhone खरीदेंगे, या तो iPhone 11 हो, 12 हो, 13, 14 हो, तो आपको एक अलग से charger खरीदना ही पड़ेगा अपना iPhone को चार्ज करने के लिए। तो मैं आज इस Video में आपको बताऊंगा कि आपके iPhone को चार्ज करने के लिए सबसे बेस्ट charger कौन सा होगा, कौन सा वो charger होगा जो कि आपका iPhone को फास्ट चार्ज कर पाएगा और आपका बैटरी को भी हार्म नहीं करेगा और आपका जो बैटरी हेल्थ है वो भी मेंटेन रहेगा, ज़्यादा दिन तक आपका बैटरी चलेगा। तो मेरा नाम है इमरान, आप देख रहे हैं inyle tech और पहली बार हमारे चैनल में आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, यही है वो charger जिसकी मैं बात कर रहा था। ये है apple का original USB type C 20 watt power adapter. तो ये एक 20 वाट का charger है जो कि apple की ओरिजिनल है। तो ये कुछ इस तरह का बॉक्स पैकेट में आता है और पीछे यहाँ पे 20 watt USB power adapter लिखा हुआ है और यहाँ पे इसका पुल टैब आता है। मैं इसको ओपन कर चुका हूँ तो इसलिए यहाँ पे पुल टैब नहीं है। तो इसको खोल के मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसा ये charger है। तो इस तरह से आप अगर खोलेंगे तो आपको यहाँ पे एक charger मिलेगा और ये charger आपका 20 वाट का apple का original charger है। तो यही है वो apple का charger जो कि टाइप सी पोर्ट के साथ आता है। तो इसको मैं हटा देता हूँ। और ये जो charger है, इस charger का वोल्टेज रेटिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत ही छोटा-छोटा करके लिखा हुआ है। इसमें दो वोल्टेज आपको देखने को मिलता है, 5 वोल्ट 3 एम्पेयर और 9 वोल्ट 2.22 एम्पेयर। तो 5 वोल्ट में ये 15 वाट का charger है और 9 वोल्ट में ये 20 वाट का charger है। और यहाँ पे ऊपर में apple का लोगो दिया हुआ है, design by Apple in California. तो ये एक original apple का 20 वाट charger है। तो ये जो टाइप सी पोर्ट इसके अंदर दिया गया है, आपको तो पता है कि iPhone के अंदर अभी type C to lightning cable दिया जा रहा है। तो इसमें आपका जो टाइप सी केबल है, type C to lightning cable, वो डायरेक्टली यहाँ पे लग जाएगा और आप अपनी iPhone को इससे चार्ज कर सकते हैं। तो इस charger का बेनिफिट ये है कि आपको apple का ओरिजिनल ये charger है, ये आपका iPhone को चार्ज करने के लिए सबसे बेस्ट है। क्यों बेस्ट है वो मैं आपको बता रहा हूँ। मार्केट में जो आपको 700, 800, 900 रुपये में charger मिलता है वो आपका apple का एम एफ आई सर्टिफाइड होता है और उसमें आप अगर अपना iPhone चार्ज करते हैं तो उसमें आपका iPhone हीटअप होता है। बट ये जो charger है इसमें आपका iPhone उतना हीटअप नहीं होता है। और थोड़ा सा ब्रांडेड charger आप अगर लेने जाएंगे Anker का या फिर Belkin का, तो उसमें आपको 1200-1300 रुपया पड़ जाएगा। तो वो दूसरा कंपनी का charger जैसे कि Belkin Anker हो गया, तो वो charger भी अच्छा है। बट आप अगर एक 50,000, 60,000, 70,000 या फिर 1 लाख खर्चा करके एक iPhone खरीद रहे हैं तो ये 1900 रुपया का charger आप खरीद ही सकते हैं। और Belkin का और Anker का जो charger है वो भी अच्छा होता है, एम एफ आई सर्टिफाइड होता है, iPhone के लिए ही वो charger बनाया गया है, ऐसा सर्टिफाइड होता है। तो वो चार्जर्स भी आप ले सकते हैं।
बट दूसरा कोई जो एम एफ I certified नहीं है वो charger आप मत लीजिए। तो बेल्किन का और एंकर का जो iPhone का charger है उसका मैं लिंक दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये जो charger है लेटेस्ट iPhone से शुरू करके iPhone XR, iPhone 11, 12, 13, 14 सभी डिवाइस के अंदर ये charger कॉम्पेटेबल है। सभी डिवाइस में आपका ये charger फास्ट चार्ज कर पाएगा। मतलब जो भी डिवाइस मैंने बताया लेटेस्ट iPhone से शुरू करके iPhone XR तक, iPhone SE तक आप इस charger से चार्ज कर सकते हैं और इसमें फास्ट चार्ज भी होगा। और इस charger को यूज़ करके आप अपना iPhone को ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट एक घंटा पंद्रह मिनट या फिर बीस मिनट में फुल चार्ज कर सकते हैं। और आपके पास अगर ऐसा छोटा एक charger है, पाँच वाट का जो charger है, इसमें आपका जो लेटेस्ट iPhone है उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो ये charger आप अगर इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा कम टाइम में ये आपका iPhone को चार्ज कर देगा। और ये जो charger है पाँच वाट का charger, इसका इस्तेमाल करके आप अगर iPhone को चार्ज करते हैं तो आपका iPhone हीट नहीं होता है। बट ये जो charger है इसका भी इस्तेमाल करके आप अगर iPhone को चार्ज करेंगे तो ये भी हीटअप नहीं करता अपना iPhone को। थोड़ा सा वार्म होता है, एकदम माइनर सा वार्म होता है, बट हीट नहीं होता है आपका iPhone. तो ये charger आप अगर खरीदेंगे, आपके मन में अगर डर है कि ये charger 20 वाट का charger से आप अगर iPhone को चार्ज करेंगे तो हीट होगा कि नहीं होगा, मैंने इसको iPhone 11, 12 और iPhone XR में टेस्ट करके देखा है, तो ये charger आपका iPhone को हीट नहीं करता है। और ये charger यूज़ करके आपका जो iPhone है वो iPhone हीट नहीं होता है। इसका मेन रीज़न यही है कि apple को पता है कि iPhone के अंदर कौन सी चार्जिंग आईसी लगा हुआ है और कौन सी charger से उसको चार्ज करने में वो हीट नहीं होगा। तो इसीलिए apple का ये जो charger है इसके अंदर जो चिप यूज़ किया गया है, जो भी कंपोनेंट यूज़ किया गया है, वो सारा जो iPhone के अंदर जो चार्जिंग आईसी लगा हुआ है उसके अकॉर्डिंग बनाया गया है। तो इसीलिए इतना अच्छे से ये चार्ज करता है अपना iPhone को और हीट नहीं करता है। और दूसरा जो ब्रांड का charger है वो आपका iPhone को हीट अप कर सकता है। तो मैं इसीलिए आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप original apple का ही charger खरीदें और दूसरा कंपनी मत खरीदिए। और ये जो apple का 20 वाट का फास्ट charger है, इस charger को इस्तेमाल करके आप अगर अपना iPhone को चार्ज करेंगे तो आपका जो iPhone का बैटरी हेल्थ है वो जल्दी डिक्रीज नहीं होता है। और दूसरा थर्ड पार्टी कंपनी का कोई भी अगर आप charger को इस्तेमाल करेंगे अपना iPhone को चार्ज करने के लिए, उसमें आपका जो iPhone का बैटरी हेल्थ है वो काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज कर देता है, काफ़ी जल्दी डिक्रीज कर देता है, क्योंकि दूसरे ब्रांड का charger आपका iPhone को चार्जिंग के टाइम पे हीट कर देता है। तो आपका iPhone के लिए बेस्ट charger यही है, apple का original charger.
तो यही है आपके iPhone के लिए बेस्ट charger, जो कि आपका iPhone को फास्ट चार्ज कर पाएगा और उसके साथ साथ बैटरी को भी डिक्रीज नहीं करेगा, बैटरी हेल्थ को डिक्रीज नहीं करेगा और आपका iPhone का बैटरी हेल्थ को ये मेंटेन रखेगा। तो इस Video में इतना ही, मिलते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग Video में, तो तब तक के लिए बाय बाय।